चुप हो जाएए बाई साथ सभी लोग बैट जाएं कि थोड़ा खिसक जाएए बाई साथ क्या इस प्रकार की सेंटेंस पोले हैं आपको भी प्रब्लम होती है तो आज मैं आपको बताने वाला हूं अच्छे से अच्छे सेंटेंस जिनकी हैं से आप इंग्लिस फ्लेंटली सकते हैं बिदाउट एजिटेशन के हेलो फ्रेंड्स आइम भूपैंसिंग फ्रेंट आफ यू और यूटूब चैनल आलंबान टूपएंट जीगो तो फ्रेंड्स वीडियो को स्टार्ट करने इस पहले आई एम रिक्वेस्टिंग यू आर निव मैं यूटूब चैनल प् चैनल कोई भी जो इंग्लिस बोलने में हैजीटेशन होती है तो आप उसको हमारे ईए वीडियो सेर कर सकते हैं तो भी फ्रेंड्स मेरे इस वीडियो की हैल्प से बिदाउट हैजिटेशन के इंग्लिस बोलना सीख सकता है इज फ्लुएंट ली तो चलिए आज इस वीडिय उसको तो बोलते हैं यहां आओ तो बोल सकते हैं कम हेर आपको फ्रेंट्स मेरे साथ भी बोलना है एक वार मैं बोलूँगा एक वार आप बोलेंगे एक वार फिर से स्टार्ट करते हैं यहां आओ कम हेर एक वर आपको बोल लिया, उसका सेकंड सेंटेंस है, वहां चले जाओ, या वहां जाओ, उधर जाओ, ऐसा ही बोल सकते हैं, आप यहां पर उधर जाओ, उसके बदले हम बोलेंगे, go there, go there, उसके बाद थर्ड सेंटेंस है, हमारे फ्रेंट्स, यहां से चले जाओ, अपन किसी किसी से कई बार थोड़े गुस्ते हम बोलते हैं, प्यार से ही बोलते हैं, यहां से चले जाओ, मुझे अकेले रहने दो, तो उस कंडिशन में फ्रेंट्स हम बोलेंगे, go from here, क्या बोलेंगे, go from here, आपको फ्रेंट्स एक बार बोलना है, क्योंकि अगर आप बोलेंगे नही तो मेरे इस वीडियो बनाने का कोई मोटिव नहीं रहा, क्योंकि मेरा मोटिव है आप से इंगलिस बोलवाना, तो प्लीज आप बोलते जाएं मेरे साथ एक बार, मेरे बोलने के बाद, उसके बाद नेक्स्ट है हमारा, रुको जरा, अपन कई वार अपन फ्रेंड्स या कि किये, वेट अमिनिट, ऐसा ही बोल सकते हैं, सेकंड की जगा, फ्रेंड्स अपन क्या सकते हैं, मिनिट, वेट अमिनिट, उसके बाद, नेक्स्ट है हमारा, अपन बच्चों से कहते हैं, मुस्स टाइम अपन घर पर हमबग करवाते हैं, इस कील कोचिंग पर कही पढ़ाते ह हैं, तो अपन बोलते हैं, अपनी किताब बंद करो, तो क्या होगा, close your book, close your book, चीक है, नेक्स्ट है हमारा, थोड़ा खिसे किये, क्या होता है, थोड़ा खिसे किये, तो move a bit, इसमें अगर आपन यहां आगे किर्पया लगा दें, किर्पया थोड़ा खिसे किये, तो यहां पर please लगाना पड़ेगा, please move a bit, इस से फ्रेंट सेंटेंस थोड़ा अच्छा लगने लगता है, please, यानी request type का लगता है, तो कोई भी बंदा है, या कोई भी students है, वो आराम से खिसक जाता है, उसको लगता है, अच्छा लगता है बोलने ने, please move a bit, उसके बाद नेक्स्ट है इसे बच्चों से क्लास में बोलते हैं, चुप रहो, सोर मत करो, तो आप उन बोल सकते हैं, keep quiet, क्या बोल सकते हैं, keep quiet, या फिर keep silent, यहां silent की जगाए, quiet भी बोल सकते हो, q-u-i-e-t, या silent, जो भी बच्चे फ्रेंट्स नोट करना चाहें, वो नोट भी कर सकते हैं, ठीके, उसके बाद सोर मत करो, तो सोर मत करो, don't make a noise, क्या होगा फ्रेंट्स, don't make a noise, उसके बाद है, एक-एक से आओ, अपन कही बार कोई official work कर रहे होते हैं, या school में भी, या coaching पे भी presently type का लगा रहे हैं, जहां पर crowd ज़्यादा है, public ज़्यादा है, भी ज़्यादा है, तो अपन one by one, come one by one, उसके बाद next है हमारा, बैट जाइए सभी लोग, या बैट जाइए सभी, लोग भी नहीं हो सकता, वहाँ पर लोग अटा होके हैं, बोलेंगे बैट जाओ सभी, तो बोलेंगे sit down everybody, क्या बोलेंगे friends, sit down everybody, everybody, उसके बाद next sentence है friends हमारा, बकवास मत करो, कई बार अपन बोलते हैं, friend circle में भी, या घर पर ही बोलते हैं, कोई बकवास ज्यादा बोल रहा होता, तो अपन कहते हैं, या कुछ उपटांग बातें कर रहा होता है, तो अपन बोलते हैं, बकवास मत करो, तो बोलेंगे don't rubbish, क मुझे अकेला छोड़ दो, क्या बोलेंगे friends, मुझे अकेला छोड़ दो, कोई परेशान होता अपने घर में, तो बोलते हैं, चले जाओ यहां से, थोड़ी देर मुझे अकेला रहने को, बोलेंगे leave me alone, क्या बोलेंगे, leave me alone, मेरी बात सुनो, कुछ लोग होते हैं, तोड़े senior लोग, और जैसे अपन मीटिंग में भी हैं, या फिर class में हैं, teacher लोग, तो अपन बोलते हैं, teachers बोलते हैं, तो मेरी बात सुनो, ध्यान से सुनो, listen to me, अगर ध्यान से लगा है, तो आगे बोलेंगे, carefully, listen to me carefully, मेरी बात ध् है हमारा, चलो, चला, यानि कहीं से अपन गए हैं, और वहां से अब चलना है, तो let's go, चलो, चला, let's go, उसके बात है, कोई काम अपन शुरू करना चाहते हैं, तो उसके लिए बोलेंगे, चलो, शुरू करना, यानि let's start, let's start, मेरा काम हो गया है, तो I have done, friends यहां तक भी छो पूर सकते हैं, और अगर आगे बोलना है, आपको full sentence, I have done my work, अगर कोई friends, frontier person आपका जो समझने पारा है, तो आप पूरा भी बोल सकते हैं, I have done my work, तो friends, इस प्रकार से हमारे ये सभी sentences complete हुए, अब अगर आपने friends, मेरे साथ-साथ ये वीडियो, ये sentences नहीं बोले हैं, तो please, बोलिए मेरे साथ, एक वार फिर से वीडियो को देखिए, और बोलिए, क्योंकि जब तक friends, आप बोलेंगे नहीं, तब तक आप English बोलना नहीं सि लोग हैं, वो देख सकें हमारे इस वीडियो को, और English without hesitation के fluently बोलना सीख सकें, तब तक के लिए, thanks for watching, keep smiling, keep laughing, thank you.